हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सरिता जैन। आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी में होने वाली एक कॉमन प्रॉब्लम Constipation के बारे में। Constipation जिसे हम कब्ज़ भी कहते हैं, तो ये एक काफ़ी ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम होती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी में Constipation क्यों होता है और हम ऐसा क्या करें जिससे ये प्रॉब्लम नहीं हो, और अगर प्रॉब्लम हो जाए तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है। तो सबसे पहले Constipation क्यों होता है? प्रेगनेंसी में एक्चुअली हार्मोन्स के इफ़ेक्ट के कारण, स्पेशली जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन होता है उसके इफ़ेक्ट के कारण Constipation की प्रॉब्लम होती है। तो ये हार्मोन सेकंड और थर्ड मंथ जो प्रेगनेंसी का होता है उसके बाद बॉडी में बढ़ने लगता है। तो इसका क्या होता है इफ़ेक्ट कि ये जो इंटेस्टिन होती है हमारी आंतें, उनकी मसल्स को रिलैक्स करता है। मसल्स को रिलैक्स करने के कारण जो खाना होता है वो आगे पुश नहीं हो पाता, तो इसके कारण Constipation की प्रॉब्लम हो जाती है। और जैसे जैसे प्रेगनेंसी में आ, आगे जाते हैं, जैसे fifth month, six month, eighth month, तो जो यूट्रस होता है उसका साइज़ बड़ा होने लग जाता है और वो बड़ा साइज़ होने के कारण इंटेस्टिन पे मैकेनिकल प्रेशर डालता है, तो उसके कारण भी Constipation की प्रॉब्लम होती है। तो मेनली एक तो हार्मोन और दूसरा mechanical effect of growing uterus, इन दोनों के कारण Constipation की प्रॉब्लम होती है। अब हम ऐसा कुछ कुछ टिप्स होते हैं जिनको फॉलो करके, जिनका ध्यान रख के हम इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। तो हमें क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए? आ, जो सबसे पहली चीज़ है खाने के मामले में, हमें फाइबर्स जो होता है खाने में वो ज़्यादा लेना चाहिए। फाइबर्स होता है वो होता है आ, आ, जो होल ग्रेन सीरियल्स होते हैं, लेग्यूम्स होते हैं, fresh vegetables, fresh fruits, specially green leafy vegetable, ये सब हमें ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए। ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं और साथ में अगर Constipation होता है तो ईसबगोल भी ले सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से थोड़ा सा Constipation कम होता है। दूसरा जो चीज़ है वो ध्यान रखने की कि जो खाने में रिफाइंड फूड है वो अवॉइड करना चाहिए। रिफाइंड फूड में जैसे वाइट ब्रेड है, वाइट राइस है, पास्ता है और बाकी रिफाइंड ग्रेन्स है, ये सब अवॉइड करना चाहिए। और जो पानी होता है वो ज़्यादा लेना चाहिए, कम से कम 10 से 12 गिलास पानी प्रेगनेंसी में पर डे का लेना चाहिए। और आप गर्म पानी भी ले सकते हो तो उससे थोड़ा ज़्यादा ठीक रहता है। साथ में अगर गर्म पानी में नींबू डाल के अगर लिया जाए तो फिर उससे प्रोबायोटिक भी कुछ मिलते हैं और Constipation की प्रॉब्लम में हेल्प मिलती है। खाना खाने के लिए हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि 3 की बजाय थोड़ा-थोड़ा करके आप खाने को 6 बार खाना चाहिए, तो इससे जो ब्लोटिंग और गैस की प्रॉब्लम होती है वो भी कम होती है और Constipation की भी प्रॉब्लम कम होती है। और एक और चीज़ जो ध्यान रखने की है वो ये है कि हमें अपना जो रेगुलर जो रूटीन है फ्रेश होने का वो फॉलो करना चाहिए, क्योंकि एक बार Constipation हो जाता है तो वो स्टूल टाइट हो जाता है और उसके बाद में फ्रेश होने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए रेगुलरिटी मेंटेन करनी चाहिए। और जो कुछ सप्लीमेंट्स है जो प्रेगनेंसी में दिए जाते हैं, स्पेशली जो आयरन है वो उसके कारण Constipation की प्रॉब्लम होती है। तो अगर किसी को ये प्रॉब्लम हो तो आप अपने डॉक्टर को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि उनको कुछ स्लो रिलीज टाइप के प्रिपरेशन दे, तो उससे फिर Constipation कम होता है। और मैग्नीशियम सल्फेट है वो सप्लीमेंट भी दिया जा सकता है, तो उससे Constipation कम होता है। और आ, कुछ प्रोबायोटिक्स होते हैं, सप्लीमेंट्स में भी आते हैं, वो लेने से Constipation कम होता है। या फिर योगर्ट है वो उसमें एसिडोफिलस एक प्रोबायोटिक होता है जो जो इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया होता है उनको स्टिमुलेट करता है फूड के ब्रेक डाउन करने के लिए, तो फिर फूड इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और Constipation की प्रॉब्लम कम होती है। इसके अलावा हमारे डेली जो हमें रूटीन है उसमें एक्सरसाइज रेगुलर करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बिस्तर पे ही लेटे रहें। एक्सरसाइज करने से जो ओवरऑल हमारी मसल्स की एक्टिविटी बढ़ती है तो हमें Constipation की प्रॉब्लम कम होती है। इसके साथ में आ, जैसे Constipation के कारण कंटिन्यू जब स्ट्रेन करते हैं तो स्ट्रेन करने के कारण जो पेल्विस की मसल्स है, पेल्विक फ्लोर की मसल्स है, वो वीक हो जाती है। तो उनको स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप कीगल्स एक्सरसाइज है वो कर सकते हैं। उसको करने से ये मसल्स स्ट्रॉन्ग होती है और Constipation की प्रॉब्लम कम होती है। और अगर ये सारी चीज़ें फॉलो करके भी आपको अगर Constipation प्रेगनेंसी में हो रहा है तो आप इग्नोर ना करें और अपने डॉक्टर को जाके कंसल्ट करें। Constipation के लिए कई तरह की मेडिसिन्स आती है, इनको हम लेक्सेटिव्स बोलते हैं। इनका सबका अलग-अलग काम करने का तरीका होता है। तो जस्ट कॉमनली मेडिसिन दी जाती है, हम उनके बारे में बात करेंगे। जो सबसे पहले है वो है बल्क फॉर्मिंग लेक्सेटिव्स। इनका बेसिकली कंसेप्ट वही होता है जो हाई फाइबर डाइट का होता है। मतलब जो हाई फाइबर डाइट के कारण जो स्टूल का वॉल्यूम बढ़ता है, उसी तरह बल्क फॉर्मिंग लेक्सेटिव जो होते हैं उनके कारण स्टूल का वॉल्यूम बढ़ता है। तो ये होते हैं साइलियम और मिथाइल सेल्यूलोज। पर इनको लेने से कई बार पेट में दर्द भी होता है, डिस्कम्फर्ट भी होता है, तो इसलिए इनको शुरू में थोड़ा-थोड़ा करके लेना चाहिए और बाद में आप इसका अमाउंट बढ़ा सकते हैं। दूसरे होते हैं stool softeners. Stool softener actually जो स्टूल होता है उसमें पानी की मात्रा को बढ़ाते हैं, तो पानी की मात्रा बढ़ने के कारण स्टूल सॉफ्ट हो जाता है और वो ईजीली पुश हो सकता है। तो इसका एग्जाम्पल है डॉक्यूसेट, ये एक सेफ लेक्सेटिव है। और दूसरे और है वो है उनको हम बोलते हैं लुब्रिकेटिंग लेक्सेटिव। तो इनका काम करने का क्या तरीका होता है कि ये स्टूल के चारों तरफ जो एक लुब्रिकेटिंग लेयर बना देते हैं और साथ में जो इंटेस्टिन के अंदर की सरफेस होती है उसको भी एक उस पर लुब्रिकेटिंग कोटिंग कर देते हैं, तो उसके कारण स्टूल सॉफ्ट होके आराम से इजीली पास हो जाता है। इसके जो एग्जाम्पल है वो है glycerine suppositories and mineral oil. जो ग्लिसरीन सपोजिटरी होती है वो आप विदाउट डॉक्टर को कंसल्ट करें यूज़ ना करें। और उसके अलावा होते हैं ऑस्मोटिक लेक्सेटिव। इनका काम करने का तरीका होता है इनकी, क्योंकि बेसिकली इनकी ऑस्मोलरिटी ये इंटेस्टिन में बढ़ा देते हैं, तो फिर जो इंटेस्टिन में पानी है वो ज़्यादा एब्जॉर्ब होता है बॉडी से, और दूसरा ये इंटेस्टिन की मोटिलिटी को भी बढ़ाते हैं, तो इससे जो स्टूल है वो कॉन्ट्रैक्शंस इंटेस्टिन के बढ़ने के कारण ज़्यादा आराम से नीचे पुश होता है। इसके ये वाले जो लेक्सेटिव है इनके एग्जाम्पल है magnesium hydrochloride, polyethylene glycol and lactulose. तो ये वाले जो लेक्सेटिव होते हैं ये लंबे टाइम तक यूज़ नहीं करने चाहिए, क्योंकि बेसिकली ये बॉडी में डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम कर सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस कर सकते हैं, तो ये शॉर्ट टाइम के लिए आप यूज़ कर सकते हो। अब हम समरी अगर देखें लेक्सेटिव्स के बारे में Constipation की प्रॉब्लम के लिए, तो सबसे पहले हमको अगर Constipation माइल्ड ही है तो हमें अपने डाइटरी मैनेजमेंट, लाइफस्टाइल मैनेजमेंट से ही इसको ठीक करने का प्रयास करना चाहिए। जैसे कि आप खाने में फाइबर ज़्यादा लें, पानी ज़्यादा पिए, रेगुलर एक्सरसाइज करें। अगर इन सब से आपकी Constipation की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो फिर आप लेक्सेटिव लेना ले सकते हैं। जो लेक्सेटिव्स होते हैं बेसिकली ये बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होते हैं, तो कोई इनका बच्चे पे ऐसा कोई मालफॉर्मेशन वगैरह ऐसा नहीं देखा गया है, पर फिर भी अगर स्टिमुलेंट लेक्सेटिव्स अगर आपको लेने पड़ते हैं तो इनको आपको लॉन्ग टर्म नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म लेने से बॉडी में डिहाइड्रेशन और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जानकारी Constipation के बारे में थी। अब इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करें। Thank you.